नमस्कार दोस्तों वेनम अकेड़मी MP पटवारी आपकी बारी YouTube चैनल में आपका स्वागत है दरसल वेनम अकेड़मी MP पटवारी में आपका स्वागत है ठीक ना चलिए आज देख लेते हैं आज के पहला कुछन कुछन में कोई पूछ रहा हो देखे कुछ लोगों को अबर मेरे पास 4 नमबर है चार नमबर उनका औसकिता है 24 है यदि इन चार नमबर में मैं 2 का भाग दे कर दूं तो हमारा answer कि तता आज आएगा, तो average पे भाग, गुणा, जोड और घटाने का इस average पे क्या प्रभाव पड़ेगा, अगर मैं 4 नंबर में 2 का भाग करूं, 4 नंबर में 2 का गुणा करूं, 4 नंबर में 2 का जोड करूं, और 4 नंबर में 2 को घटाउं, तो जो लोग हम आज का topic है जैसा कि आप लोगों ने देखा average ठीक है अब वो students देखें जिन लोगों को ये topic थोड़ा समझना है और जो लोग जिनको आता है वो इसका answer करने के बाद तुरंत क्या करेंगे एक बार revision करेंगे ठीक है ना एक बार revision जरूर करेंगे ठीक है चलिए आएगे तो average सब कभार वो तरुमसे पहले average किया होता है किसी चीच को balance करना अपनी UH को अपनीż facility को balance कर्लो या तुम अगर रोब 6 बजाए को कि दिन 7 बजाए उठते हो कि कि दिन 8 बजा उठते हो और तुम्हें अगर और कोई time बताना है कि भाई बताओ कि तुम कितने बजा बजा उठते है थीख है नःовने पास average average में बोलते हैं माध्य भी बोलते हैं क्या माध्य बोलते है ठीक है तो एक एक करके समझते हैं क्या है धिरके सबते होता क्या है वो जाणलो average औसत औसत क्या होता है हमारे पास sum of observation यानि आकडों का योग अपन number of observation यानि आकडों की संख्या यानि क्या होता है यह हमारे पास average का सबसे basic formula होता है जो सबी को पता होना चाहिए क्यों पता होना चाहिए जब आदमी कहीं पे भस्ता है तो हमेषा क्या करता है basic से help लेता है ठीक है न तो यह हमारे पास average takiego formula हो गया और अवरेज मिकालते कैसे हैं यह भी देख लेते हैं जैसे हमारे पास क्या है कुछ संख्या लिखी हुई है कि 40 50 60 70 45 और 35 ठीक है ना यह हमारे पास संख्या लिखी हुई है इसका हमें क्या करना है एवरेज अबरेज फाइंड करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यह हमारे पास क्या है observation है इतने सारे हमारे पास आकड़े है इनको क्या करो संकर दो तो संकरोगे तो इसका संकित्ता आएगा आप लोग करके ला न मैं लिख के लाए हो ठीक है चलवा जाओं संकित्ता होग इनका 300 ठ आपके क्या हो जाएगा answer मैंने जस्ट यह question इसलिए बताया है क्योंकि आप भरोसा नहीं करोगे हर सेट में हर सेट में केवल ऐसे question पूछे गए हैं कि इनका average average निकाल के बताओ हर सेट में ऐसे question question पूछे गए एक नहीं दो-दो question पूछे गए ठीक है तो कहने को सरल है लेकिन जब यहीं पूछे जा रहे हैं तो focus भी इन पर कर लो focus भी इन पर कर लो ठीक है चलो एक बार इसको ले लिए चलो आगे बात करते हैं अब देखो किसको बताया है Natural Number Dollar system में करा दिया है ठीक है तो अब हमारे पास topic क्या है कि natural लंबर का average कैसे निकालेंगे ठीक है अड़ी पास सब से पहले क्या है first n natural completes दो भी फैस्ट परन ना नीच्वर नंबर का average यानि पहली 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 एन प्राक्रतिक संख्याओं मैं हिंदी में भी बोल रहा हूं इंग्लिश में भी लिख रहा हूं ठीक है ना bilingual class चल रही है ठीक है तो चलो प्रथम एन प्रथम एन प्राक्रतिक संख्याओं का योग कितना होता है प्रथम N प्राक्वतिक संख्याओं का योग N into N plus 1 divided by 2 N into N plus 1 divided by 2 ठीक है न? तो ये हमारे पास क्या होता है? प्रथम N प्राक्रतिक संख्याओं का योग और अगर इसका average निकालना हो तो हम क्या करेंगे? प्रथम N यानि हमारे पास number of observation कितने है? N है number of observation कित्ते है n है और इन observations का योग कित्ता है n into n plus 1 divided by 2 तो हमारे पास sum of observation कित्ता हो गया n into n plus 1 divided by 2 और अप all में क्या कर देंगे number of observation यानि total number of observation यानि हमारे पास कुल आंकडों की संख्या कितनी हो गई n है और हमारे पास number of observation जो sum है sum है यन संख्याओं का सम है यन प्राकृतिक संख्याओं का प्रथम यन प्राकृतिक संख्याओं का जो सम है वो यहाँ पे आ गया इसको थोड़ा solve करेंगे तो हमारे पास ये n से n कट जाएगा और हमारे पास कित्ता आ जाएगा n प्लस 1 डिवाइड़ बाइ 2 और यही हमारा क्या यह हो जाता है त्पक्षा गया का विगे कर लेते हैं क्या यह सही और यह सही ऐसे एक दो अंसे पट यह कैसे पता चलेगा यह संध्र हो रहे हैं कि घरर डूंत qm visual क्सिक है इनका कैसे हो गाते नॉरमल निकालते हैं चार तिन साथ दो 9, 10, 10 बटे 1, 2, 3, 4, 10 बटे 4, ठीक है न, 10 बटे 4 हमारा क्या आ गया, average आ गया अब इसको इस formula से निकालते हैं 4 का, 4 तक का sum क्या हो जाएगा, तो हमारे पास sum क्या होता है n into n plus 1 divided by 2 4 into 4 plus 1 divided by 2, ठीक है न divided by 2, तो हमारे पास कित्ता हो जाएगा, 2 दूनी 4 और 5 दूनी 10 और total number of observation हमारे पास कित्ते हैं, 1, 2, 3, 4 तो बटे 4, 10 बटे 4 यानि दोनों से हमारा answer क्या आ रहा है दोनों से हमारा answer क्या रहा है same आ रहा है, दोनों से हमारा answer क्या रहा है, same आ रहा है मतलब ये दोनो property हमारी paste में नहीं है, ये आप लोगों को provide कर दी जाएगी, ठीक है न, देखे पूरी hand written notes है, ठीक है चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं कोई tension नहीं लेगा, ठीक है न, चलो इसको note कर लिया, आगे देखते हैं आगे देखते हैं, अपला हमारे पास क्या है प्रथम N प्राकृतिक संख्याओं का योग, कित्ता होता है N into N plus 1 divided by 2, ठीक है न, चलो आजाओ अगला क्या है, प्रथम N क्या होगा प्रथम N प्राकृतिक संख्या के वर्गों का योग प्रथम N प्राकृतिक संख्या के वर्गों का योग क्या होता है वर्गों का योग, formula पता है क्या होता है, क्या होता है n into n plus 1 और क्या होता है divided by 6 ये क्या होता है, प्रथम n प्राक्टितिक संख्याों के वर्गों का योग जैसे 1 का square प्लस 2 का square प्लस 3 का square प्लस 4 का square अगर कुछ ऐसी series हमारे पास दी हुई है अगर कुछ ऐसी सिरीज हमारे पास दी हुई है तो ये हमारे पास क्या है 1, 2, 3, 4 हमारे पास क्या हो जाएंगे हमारे natural number हो जाएंगे यानि की प्राकरतिक संख्या हो जाएंगे और अगर आपको इनका योग निकालना है तो ये आपके पास formula है ठीक है न और हमारे पास total कित्ती प्राकरतिक संख्या है अगर मैं इसका इन ही प्राकरतिक संख्याओं का average की बात करूँ तो average में just आपको क्या remove कर देना है इस n को यहां से हटा देना है और क्या लिख देना है n प्लस 1 और 2n प्लस 1 divided by 6 और यह आपका क्या हो जाएगा average का formula हो जाएगा just मैंने कुछ नहीं किया बस इस n को हटा दिया क्यों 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 कि यह हो गया हमारा क्या sum sum of observation sum of observation upon number of observation यानि sum आंकरों का योग हो गया यह हमारा और आंकरों की संख्या यंग थी जिसे हमने यहाँ भाग दे दिया जिसकी वज़े से क्या हो गया यह हट गया यहाँ से और सिर्फ हमारे पास क्या आ गया n plus 1 to n plus 1 divided by 6 ठीक है तो यह पर्थम n तो औसत पता चल गया ठीक है ना पर्थम n प्राक्रितिक संख्याओं के घनों का योग ठीक है ना अब n प्राक्रितिक संख्याओं के वर्गों का नहीं घनों का घनों का योग घन मतलब 1 का क्यूग 2 का क्यूग 3 का क्यूग 4 का क्यूग और यह ऐसे चलता जाएगा तो अब इनका सम कैसे निकालेंगे उसके लिए भी आओ फार्मूला देख लेते हैं ठीक है ना घनों का योग ठीक है क्या होता है n इंटू n प्लस 1 डिवाइड बाइ 2 प्राक्रितिक संख्याओं का योग लिखना याद कैसे रखना याद रखना सबसे इंपोर्टेंट है सबसे पहले n प्लस 1 को योग लिखना और घन है तो उपर क्या लगा देना स्क्वाइर लगा देना घन का मतलब क्यूब होता है इससे एक कम करके लगाना तो यह हमारे पास क्या हो जाएगा प्रधाम n प्लस 1 का होल स्क्वाइर divided by 4 1 प्लस 10 इंटू 1 प्लस 1 का whole square divided by 4 ठीक है न ये हमारे पास इसका क्या हो जाएगा average का हो जाएगा अगर आप जानना चाहते हैं ये average कैसे आया है तो please comment section में मुझे जरूर बताएं कि इस से इसका average निकालने के लिए इस संख्या को इस संख्या का agency ये हमारे पास है इसका average ये कैसे आया कि आप proof के साथ बता सकते हैं argument दे सकते हैं अगर आप दे सकते हैं comment section में जरूर मुझे यहां से यहां तक पहुँचने का रास्ता comment section में जरूर comment करें ठीक है ना चलो आओ तो ये हमारे पास घनों का योग हो गया एन प्राक्तिक संख्याओं के घनों का योग ठीक है ना अब देखो प्रथम एन विशम संख्या का योग देखते हैं ठीक है ना प्रथम एन आप इसको मिटाय दे रहा हूं मैं ठीक है न, चलो आजाओ अगला देखते हैं, प्रथम N, विशम संख्या का योग, ठीक है न, क्या लिखेंगे हम, प्रथम N, विशम संख्या का योग, जैसे प्रथम N, विशम संख्या मतलब 3, 5, 7, 9, ऐसे संख्या चलती जाएंगी, तो इनका योग हमारे पास क्या हो उसके लिए प्रथम एन प्राकृतिक विशम संख्याओं का योग हमारे पास हमेशा क्या होता है जिस तरह प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का विशम प्राकृतिक संख्याओं का योग है तो चलो एक बार देख लेते हैं कैसे इसको करेंगे क्या हो जाएगा हमारे पास जिस तरह प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग निकालना है तो डारेक्ट क्या कर सकते हो हमारे पास कित्ती संख्या है 1, 2, 3, 4 तो यहा तो यहाँ पर क्या कर दो 4 का स्क्वाइर तो 4, 4, 16 और यही इसका योग भी आने वाला है देखो 7, 3, 10, 5, 15, 1, 16 इन सबको अगर जोड़ोगे इन सबको अगर जोडते भी हो तो हमारे पास कित्ता आने वाला है 16 आने वाला है इसलिए हम कहते हैं कि प्रथम N विशम प्राक्रतिक संख्याओं का योग यानि N विशम यानि odd odd natural number ठीक है न हम क्या कहते हैं प्रथम N odd विशम संख्याओं का योग हमारे पास कित्ता होता है N square ठीक है और अगर हमें इसका average निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा N square है तो divided by N ये हमारे पास क्या है sum of observation यानि आकड़ों का योग और total हमारे पास आकड़े कित्ते हैं N ही तुँ आकड़े हैं तो हम क्या करेंगे इसको N से divide कर देंगे जिसकी वज़े से हमारा average कित्ता है जाएगा N और यहीं हमारा answer होता है तो चलो इसका average N आ गया मतलब इसका average कित्ता आना चाहिए N ठीक है तो चलो आओ आगे देखते हैं एक बार इसका screenshot ले लो फिर आगे चलते हैं चालो आगा हमारे पास क्या है प्रथम N प्राकृतिक समसंख्याओं का योग हमारे पास क्या होता है ठीक है ना प्रथम N विसम देख लिया आप अगला देखते हैं अगला क्या है प्रथम N प्राकृतिक समसंख्याओं का योग क्या है मारे पास प्रथम N समसंख्या का योग प्रथम एन प्राक्रतिक समसंख्या का योग ठीक है ना अब हम किसका निकालेंगे समसंख्या का योग निकालेंगे तो समसंख्या का योग हमारे पास क्या होता है फॉर्मूला लिख लो एन इंटू एन प्लस वन और अगर इन ही समसंख्याओं का तुम्ह कितता हो जाए्गाч एंड फ्लस फन्ट टैसे कैसे जासे घम्रपास कीत कर लो उसके बाद क्या करते हैं और हां यह हमारे पास किया हैं रिटेंड नोटि से जादा परिषान मत उना इसमें क्या है हिंदी इंग्लिफ दोनों लिखा हुआ है दिख रहा है नहीं दिख रहा है अपलोड कर देंगे ठीक है एधिर्ड में एधम से आमारी है कि इससे दे अफ़ोड होती है सुपर 30 ऑट से श्रीग चल रहा है अगर आपको भी इसमेरोड cooked did है डेली के डेली टेस्ट वीकली टेस्ट हो रहा है जूम मीटिंग लाइब डिसकसंस सब कुछ इस्पेसल गाइडेंस जतना हो सकता है पटवारी के लिए इंपोर्डेंट सब कुछ करा जा रहा है ठीक है तो चलिए आगे देख लेते हैं हमारे पास और क्या है एवरेज हो ग संख्याओं का ओसत ओसत एवन है यदि एनवन संख्याओं का ओसत क्या है एवन है और एनटू संख्याओं का ओसत एटू है तो हमारे पास क्या हो जाएगा तो एनवन एनटू का ओसत होगा तो हमारे पास टोटल ओसत हैना कुल ओसत कितना हो जाएगा कुल ओसत कैसे निकाल होगे यानि टोटल एवरेज टोटल एवरेज यह सकते हो कुल ऊस्त इन दोनों का खना कैसे निकालोगे क्या करेंगे फॉर्मूला हमारे पास संख्यां को खीकथैंटनाय ल टो यह 2 क्यों कि N2 इंटन टू एट्व्ण keeps इसको एक बार वाक्स में रख लो क्योंकि ये बहुत important formula है आप से पूछेगा आप से पूछेगा चार विद्यारतियों के बजन को आउसत 25 है पांच विद्यारतियों के बजन को आउसत 26 है ठीक है तो बताओ तो बताओ टोटल कच्छा का आउसत क्या है तो आप क्या करेंगे चार गुणे 25 प्लस पांच गुणे 26 और बते 5 चार 9 और आपको ऐसे करके अंसर यहाँ पे देना पड़ेगा ठीक है तो यह होगे वेटेड अवरेज ठीक है चलो इसके बाग एक बार स्क्रीन शॉट ले लो फिर आगे समझते है अवरेज स्पीड क्या होती है ठीक है अव अगला टापिक डाल लो अगला है अवरेज स्पीड ठीक है ना चलो अवरेज स्पीड को समझने के लिए सबसे पहले टापिक डाल लो क्या होता है अवरेज स्पीड अवरेज स्पीड ठीक है ना ओसत गती ओसत गती देखो अगर कोई अदमी है हमारे पास एसे बी डिस्ट और ये distance हमारे पास क्या है? Same है, distance constant है, ठीक है न? तो यहां से वो क्या करता है? X km per hour से, यहां से यहां तक travel करता है और यहां से यहां तक वो फिर से travel करता है किस speed से? Y km per hour से तो आपको question में पूछेगा कि बताओ average speed क्या होगी इसकी? average speed यानी क्या होता है हमारे पास? और सत गती, और सत गती हमारे पास क्या हो जाएगी? तो हम कैसे लिखेंगे? डारेक्ट फॉर्मूला लिख लेना, फिर उसको जब question practice करेंगे तो इसके और अंदर तक नसों को खोद के निकालेंगे, ठीक है न? चलो आजाओ, तो हमारे पास क्या होगा? 2xy upon, और यह देखो यह ऐसे जा रहा है, यह ऐसे जा रहा है, तो upon x plus y और यहीं हमारे पास क्या होता है? average speed का formula होता है, इसको एक बार copy में लिख लेना, फिर उसके बाद आगे देखते हैं, ठीक है? लो लो screenshot, चलो चलिए कुछ question कर लेते हैं, question क्या है मारे पास, question क्या है, चलिए आईए देखते हैं, प्रथम, पहला question हमारे पास क्या है, प्रथम, प्रथम 73 संख्याओं का, प्रथम 73 संख्या का average निकालना है, यानि प्रथम, प्रथम, यानि first n, first n, 73 नमबर का, ठीक है न, हमें क्या करना है एवरेज निकालना है तो सबसे पहले एवरेज निकालने के लिए हमें 73 संख्याओं का योग तो पता होना चाहिए तो 73 नेचुरल नंबर प्राकृतिक संख्याओं का योग का फॉर्मूला क्या लिखाया था एवरेज निकालना है तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा एन का डिवीजन भी करना पड़ेगा ठीक है न तो यहां पर एन का और दो से इसको काटेंगे तो कित्ता हो जाएगा दो त्याइश है तो सत्य चवदा और सैंतिस हमारे पास एंसर आ जाएगा प्रीविएस यहर पेपर में बहुत हलके हलके कोश्चन आ रहे हैं मैंने कम से कम आठ से दस सेट में देखा है सिर्फ आपको वो पांच से छे आक आगे देखते हैं अगला कोंशन हमारे पास क्या है अगला कोंशन भी देख लेते हैं अप्लोगों से मैंने कर जबब पूंचा 34 आंकडो साथ आंकडो कोसद 34 है ठीक है ना तीन आकडो कोसद अथाइस है तो यह दो आकडो कोसद क्या होगा है ठीक है तो चली अगला खुश्चन है हमारे पास कहां यह चलो, एक अच्छा में 15 वर्ष की उमर के 10 विद्द्यारती हैं और 10 विद्द्यारती है, 16 वर्ष की उमर के कितते विद्द्यारती हैं? तो हमें क्या करेंगे यह देख़े वेटेड़ेज हमारे पस क्या है इसको इसको multiply करो जोड के total sum of observation upon number of observation हमें करना है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले 10 गुड़े 15 फिर क्या करेंगे 16 गुड़े 15 फिर क्या करेंगे 14 गुड़े 5 अब अब देखो यह तो हो गया हमारे पास sum अब total student हमारे पास किते हैं 10 15 और 5 तो हम क्या लिखेंगे 10 प्लस 15 प्लस 5 तो हमारे पास किता हो जाएगा चलो एक बार करके इसको देख लो एक बार करके इसको देख लो यहाँ पे किता हैगा 460 यहाँ पे किता हैगा 460 10, 10, 20, 25, 25, 35 30 आएगा यहाँ पे किता हैगा यदि एक 0 से 1 0 कट जाएगा 3 एक कम 3 ठीक ना 3 पचे 15 3 पचे 15 एक 16 बटे 3 यह हमारे पास किता आ गया इसका अंसर 15 सही एक बटे 3 एर यानि उनकी ओसत आयू इन सभी बच्चों के इन सभी बच्चों की ओसत आयू हमारे पास कित्ती निकल के आ चुकी है 15 सही 1 बटे 3 year निकल के आ चुकी है ठीक है चलो आओ अब अगर मैं थोड़ा analysis की कुछ बात कर लेता हूँ जो मैंने सुरू में question पूछा था उसकी थोड़ा जबात कर लेता हूँ माल लीजे हमारे पास कोई संख्या है ठीक है तीन नंबर है चलो आओ देखो हमारे पास तीन नंबर है जैसे 4, 5 और 6 इनका अगर मैं आपसे average कूछ हूँ average कूछ हूँ तो हमारे पास कित्ता हो जाएगा 6, 4, 10, 5, 15 15 बटे 3 यानि 3 पचे इन सब का average हमारे पास क्या हो जाएगा 5 हो जाएगा अगर मैं बोलू इन सभी में मैं 2, 2 add करे दे रहा हूँ इन सभी अंक में प्लस 2, प्लस 2 और प्लस 2 इन सभी में प्लस 2, प्लस 2 करे दे रहा हूँ तो चलो add करके देखते है 4, 2, 6, 5, 2, 7, 6, 2, 8 तो अब हमारे पास अंक कितने आगे 6, 7, 8 तो हमारे पास कितना हो जाएगा 4, 2, 21, 21 हमारे पास कितना आगिया 21 बटे 3 और अब average देखना हमारे पास कितना आगे 3 सते और आप जान के शौकड हो जाऊगे कि देखो इनके बीच में relation क्या आ रहा है जब हमने 4, 5 और 6 का आईसफ निकाला तो हमारे पास कितना आ रहा है पांच और अगर मैंने सभी संख्या में 2 का जोड कर दिया और फिर आसफ निकाला तो हमारे पास आसफ कितना आ रहा है तो आप देखे, इन दोनों के बीच में भी difference कितने का है, plus 2 का है, इससे हमें क्या पता चलता है, इससे हमें ये पता चलता है, कि अगर हमारे पास number कोई सा भी हो, किसी का भी कुछ भी हो सब दिया हो, अगर हम उन numbers में कोई भी operation perform करते हैं, तो उसका असर equally पढ़ता है, किसमें average पढ़ता है, ठीक है, चलो आओ, एक और condition देख लेते हैं, एक और condition देख लेते हैं, अगर मैं इन सभी numbers में, आओ, इन सभी numbers में मैं क्या अगर हो, दो घटा के देख लेता है, ठीक है न, चलो आओ, दो घटा के देखू, minus 2 करूंगा तो मेरे पास 2 आ जाएगा, फिर minus 2 कर या 9 बटे 3, ठीक है, तो हमारे पास कितना आ गया average, इस बार 3 आ गया average, और आप अगर देखो, गौर से देखो, तो 5 में अगर हम 2 घटा देंगे, तो हमारे साथ क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा, इसका मतलब, इसका मतलब जो मैंने सुरू में question पूछा था, कि ये बताओ, तो अगर हमारे पास कोई भी number है, उन सभी number में अगर हम 4 जोर दें, या कुछ भी जोर दें, कुछ भी घटा दें, कुछ भी भाग कर दें, या गुणा कर दें, तो उसका equal effect हमें कहां पर दिखता है, average पर दिखता है, और ये average की इतनी अच्छी property है, ये property अगर आपको पता है, तो आप किसी भी question का, किसी भी question का direct answer provide कर सकते है, आप एक question देख लेते हैं, इसी पर based, इसी पर based एक question है, उसको भी देख लेते हैं, चलो, एक बार इसका screenshot ले लो, फिर question देखके, खतम करते हैं, इस class को, ठीक है ना, ये last question है, चलो, आज़ो, हमारे पास question क्या है, याद प्रतेख संख्या को किस से गुना किया जाए, तो हमारे उसत पर क्या प्रभा पुणेगा, तो हमारा new average किता हो जाएगा, new average बताना है, तो अभी मैंने बताया कि कुछ भी करो, यादि जो काम तुम सभी संख्याओं के साथ पर रहे हैं, हो वहीं काम क्या कर दो एवरेज के साथ भी कर दो तो संख्या का उसत क्या होगा हमने क्या किया है हमने क्या किया है तेरा का यहां पर गुणा किया है तो उसत के साथ भी क्या कर दो तेरा का गुणा तो 33 गुणे क्या कर दो तेरा कर दो तेरा कर दो जब दी कभी ऐसा गुणा गुणा आजाए जल्दी करने के लिए क्या करना एक 11 गुणे 3 कर लेना है 11 ते 30 और इसको गुणा करना 13 39 39 ट्रिक क्या है थ्री 9 9 3 12 कि 2 हासिले 3 4 429 और यही तुम्हारा क्या हो जाएगा एंसर हो जाएगा और यह बहुत अच्छा कुस्चिन एक्जाम में बन सकता है डारेक्ट आप से पूछा जा सकता है ठीक है तो क्लास आपको कैसी लगी सबी लोग जरूर बताएंगे सुपर तर्टी ग्रूप में आप लोगों को अगर इन्रोल होना है तो हमें मैसेज जरूर चुरूर करें Link में दिस्क्रिप्शन में दे दूंगा WhatsApp नंबर दिस्क्रिप्शन में सो कर दूंगा ठीक है इसी के साथ आज की क्लास को यहीं पर समाप्ट करते हैं मिलते हैं इसके 2 दिन बाद रिवीजन क्लास में कल करनेया टापिक होगा फिर उसके बाद इसकी रिवीजन क्लास स्टार्ट होगी ठीक है ना तो इसी के साथ आज का लेक्चर समाप्त करते हैं धन्यवाद पढ़ते रहिए बढ़ते रहिए वेनम अकेडमी से जुड़े रहिए